सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का poshan tracker App की एक और नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे poshan tracker App से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के बारे में, जो एडोलसेंट गर्ल्स यानी किशोरवय लड़कियों का एक कैटेगरी है उसके बारे में। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि जो किशोरवय लड़कियों का एक ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है उसमें हमें Growth Monitoring करनी है या नहीं करनी है, कि किन सेविका को करनी है किन सेविका को नहीं करनी है, इसके बारे में हम इस वीडियो में आपको महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा और पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो में दी गई जानकारी आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, जैसे कि हमने यहाँ पे poshan tracker App को ओपन कर लिया है। आप सभी को पता ही होगा कि पिछले कई महीने पहले जो एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन है उसको poshan tracker App से हटा दिया गया था, लेकिन अभी भी कुछ कुछ आंगनबाड़ी सेविकाओं के poshan tracker App में यहाँ पे जो एक ऑप्शन है एडोलसेंट गर्ल्स का, यहाँ पे वो ऑप्शन शो कर रहा है। तो देखिए, जिन भी आंगनबाड़ी सेविका के poshan tracker App में यहाँ पे एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन शो कर रहा है वो अपना Growth Monitoring कर सकती हैं। जैसे कि आप लोग करेंगे तो आपके ही बेनिफिट्स आएंगे, यानी कि जो यहाँ पे हम लोग बच्चों का Growth Monitoring करते हैं तो वहाँ पे कुछ पेंडिंग आप लोगों को देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे डैशबोर्ड में जाएंगे। डैशबोर्ड में जाने के बाद यहाँ पे जो Growth Monitoring का चार्ट है, जैसे कि यहाँ पे देख पाएंगे कि यहाँ पे टोटल जो भी लाभार्थी है उसका यहाँ पे Growth Monitoring दिखाता है कि कितना आपने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है और कितना आपका पेंडिंग है। यानी कि एडोलसेंट गर्ल्स को आपने ऐड किया है और आपके poshan tracker App में वो ऑप्शन शो कर रहा है तो आपका यहाँ पे पेंडिंग दिखाएगा। तो आप सभी को Growth Monitoring उनका भी कर लेना है जो एडोलसेंट गर्ल्स हैं, और बच्चों का भी कर लेना है, तो आपका यहाँ पे 100% Growth Monitoring हो जाएगा। अगर नहीं करते हैं तो आपका 100% यहाँ पे नहीं हो पाएगा। इसीलिए आप लोगों को ये जो एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन है, जिनके भी poshan tracker App में शो कर रहा है, वो यहाँ पे अपना Growth Monitoring कर सकती हैं। बात बाकी जो आंगनबाड़ी सेविकाओं के poshan tracker App में जो एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन वहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है तो उनको कोई भी दिक्कत नहीं है, वो अपने बच्चों का जितना भी Growth Monitoring है वो यहाँ पे कंप्लीट कर सकती हैं। तो I hope आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।